कि लिए लिए फ्रेज टैग क्या होता जन्रली कुछ-कुछ स्पेशल परपस के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं जैसे कि हम लोगो कोई भी डेफिनेशन करना है या किसी कि ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट को हम लोगों एंफैसिस करना है तो किसी को महत्वा देते हुए हम लोग उसको करते हैं तो छोटे-छोटे चीजें जो होती है जन्रली हमारे टेक्स्ट को बहुत अच्छा बना देती है ठीक है ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट कि सीवी ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट के हुं उसका हम लोग स्ट्रक्ट्स्रोटरल मीनिंग हम मोग दे सकते हैं ठीक है और सेमैंटिक सोफeng ऑन सेमैंटिक मतलब चाहता कि अगर हम लोगों कोई एक वर्ड कोई भी आक टेक्सट है उसके कारे में कुछ बताना है तो उसके लिए हम लोग यहां पर फ्रेस टैग का यूज करते हैं तो यहां पर बहुत सारे फ्रेस टैग अल्रेड़ी हां पर HTML में इंक्लूड कर दिए गया तो सबसे पहला है यहां पर एब्रिवेशन टैग जिसको हम लोग अब्रिवेशन टैग जैसे कि किसी भी चीज का फुल फॉर्म होता है जैसे मैं अगर HTML लिखता हूं क्या होता है हाइपर टेक्स मार्कप लैंगविज तो मैं लिखूंगा तो उसका अगर उसके तो यहांपर देखते हैं के करके यहां पर Crane करते हूं ठोसबसे पहला यहां-पर शब्रिवेशन करते यह तो-टेक्स-टेक्स रयट टेक्स विंटर इसको हम लोग एक साथ run करते हो जाते हैं कि नोट पेड़ home कर लेता हूं तो यहां पर सबसे पहले हम लोग लिखते हैं a b b r a b b r तो अबर्वीवेश्चन हम लोग लिखे यह बॉड़ी टैक के अंदर में कर रहा है ठीक है यहां पर अब्र लिखेंगे है एट टीम मृश्टी एमल लिए कुछ को मार्कप कि यह मैंने लिख दिया तो यहां पर मैं इसको स्वेस्ट करता हूं और यहां पर आके रीफ्रेश करता हूं तो यहां पर अपकुछ भी नहीं आ रहा है नोर्मल टेक्स्ट यहां पर यहां पर नॉर्मल टेक्स्ट जो लोग कि लिखे हैं वह आता है लेकिन मैं यहां प्लिभेशन किसमें लगाए हो HTML वर्ड मैं अप्लाइक है मतलब यह वाला जो एहच्टेमीड मेर्ड है मैं इसके पर माउस लिखे जाता हूं यहां पर इसकी पर क्लिक करता हूं तो इसका फॉर्म हमें बतागा चाहिए कैसे बताएगा तो मैं यहां पर यहां पर एक एट्रिब्यूट करूंगा टाइटल टाइटल एक वल्टो और यहां पर मैं लिखूंगा हाइपर टेक्ष्ट कि मार्कब लैंग्वेज यह मैंने लिख दिया इसको किया से और यहां कर दिया तो यहां पर हम लोगों को दिखेगा तो यह किया खोले फ़ेशा ऐसका कर वह कुरिए अबश्य हें दिखने हैं जो कि हम लोग अगर उस्ते पर मा Prep के जाते हैं थैस से काने हैं यहां है मार्कों सकता है विल्शो एज यलो मार्क ऑन दे ब्राउजर इस टैग इस तो हाइलाइट पर पर्टिकुलर टेक्स तिक अगर किसी पर टेक्स को हाइलाइट करना है तो हम लोग क्या करेंगे तो अब कैसे यूज़ करते हैं हम लोग यहां पर देखते हैं तो हमने यहां पर लिखा मैं इसी को लिखता हूँ कि एसे यहां पर मैं ऐसे देता हूँ कि तो यह नहां पर लिखा है यह टेक्स्ट मैंने हापर पismo i7 और नहिए और सबूर्याम करूँगा उन्हाँ पर हईलाइट करने के लिए क्या करेंगे कि भी यह मार्क टी है और हम आर बहुत को ख्लेंगे कि और सो कर देंगे सेव और यहां रिस्टेश करेंगे तो HTML जो है वो यहां पर हम लोग को हाइलेट किया हुआ दिख रहा है कि आइलेट किया हुए यहाँ पर दिख रहा है तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट वाम लोग हाइलाइट कर सकते हैं ज्युक्त क्कृणर्ण टेक्स्ट इस टेक्स्ट इस यूज़्य इस ट्रॉंग टेक्स्ट ऑफ यहां पर चैनल्य कोई फी इंपोर्टन टेक्स्टम्न लगा रहा है विए इसको शिंबल सांव बोल्ड करते हैं तो यहां पर हम लोग इस टैपका प्रकार का हम लोग कर सब्सक्रेंते हैं तो तो सेम वैसी मैं एक्जाम्पल में आप लोगों को दिखाता हूं कि अगर किसी को भी हम लोगों को स्ट्रॉंग देना है जिसे मैं सेम यही लाइन को मैं करता हूं ठीक है मुझे किसी भी वर्ड को किसी भी टेक्स्ट को अगर हम लोगों इंपॉर्टेंस देना है तो वहाँ पे हम लोग स्ट्रॉंग लिख देते हैं स्ट्रॉंग टेक्स्ट के अंदर उसको डाल देंगे तो एंपरसाइस टेक्स श्टाल विख दिस्टाइब टैक्स इन इक तैक्स में जिस तक्साइब थेच्स इंदर जो भी जिखेंगे वह क्या होगा इतैलिक में आ जाएगा तो यह हम लोग देखते हैं कि html इस एन इसी तु लर्न लेंगवें तो यहां इजी जो है वो क्या है एंफिसाइब मतलब यहां पर हम लोग देख सकते हैं एम चैक के अंदर हम लोग इस लिख लिख है को क्या हो जाएगा इटाली को लेगा तो इसी को हम लोग देखते हैं कि मैं करूंगा इसको कॉपी करूंगा और पेस्ट किया और मैं से स्ट्रॉंग हटाके यहां पर क्या कर दूंगा इम कर दूंगा इम टैग लगा इम को मैं क्लोज करता हूं तो स्टीएमल जो हमारा है वह यहां पर देख सकते हैं हम लोग यहीं मतलब इटालिक में तो अगर हम लोगों को देना है कि अगर मैं मान के चलो है आप मैं यह में और लगा दे तो मार्क लैंगविज को इए यह जो जाएगा इस टालिक में आजाएगा व्हानक भाट का कर सहित तो कसी भी मतलब आससट्स करना इसकि बहुत ज्यादा महत्र आ ऑफ ज्टैलेक तो यहां पर यूश करते हैं